मानो प्रजाती की सबसे खास बात ये है कि वे समय और टेक्नलोजी के साथ आगे बढ़ती रहती है और खान पान और पैसे कमाने के नए तरीके खोजती रहती है लेकिन भारत में किसानों की देनीय स्थिती में सुधार अभी तक नहीं वो पाया है क्यूंकि अभी तक हमने खेती को टेक्नलोजी से नहीं जोड़ा था पर अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि साई शक्ती बायो टेक्नलोजी कमपनी इस दिशा में पिछले कई सालों से काम कर रही है और किसानी से संबंदित कई तरह के हाइब्रीड पौधे और अन्य तरह की तकनीक में सफलता हासल करती आई है साई शक्ती के शोध करने का मकसद सिर्फ ये है कि किसान भायों को जादा उपजाव पौधे दे सकें ताकि हमारे देश के किसान करज मुप्त होकर आत्म निर्भर बन सकें साई शक्ती अपनी लैब में अवल दर्जे के शोध करताओं की मदद से टिशू कल्चर के पौधे तयार करती है अब ये सवाल उठना लाजमी है कि टिशू कल्चर आखिर है क्या और ये किसानों को किस प्रकार से मदद कर सकता है दरसल पौधे में टिशू कल्चर एक ऐसी तकनीक है जिसमें किसी भी हिस्से जैसे जड़, तना, पुष्प, आधी को निर्ज्रमित परिस्थितियों में पोशक माध्यम से उगाया जाता है पौधे के उतकों का एक छोटा सा टुकड़ा उसके बढ़ते हुए उपरी भाग से लिया जाता है और एक जैली में रख दिया जाता है जिसमें पोशक तत्व और प्लांट के हार्मोन्स होते हैं ये हार्मोन्स पौधों के उतकों में कोशिकाओं को तेजी से विभाजित करते हैं और कई कोशिकाओं का निर्मान करते हैं और एक जगह एकत्रित कर देते हैं जिसे केलस कहते हैं इसी तरह के कई निर्धारित चर्णों के बाद टिशू कल्चर विधी से पौधे तैयार किये जाते हैं और किसानों के खेतों तक पहुंचाये जाते हैं जिसमें प्रमुक रूप से सांगवान, निम्बू, केले और बास के हाई क्वालिटी पौधे होते हैं जो आम पौधों के मुकाबले जल्दी बढ़ते हैं और अधिक फल देते हैं फूल एवं उच्च गुडवत्ता की लकडी भी प्रदान करते हैं साई शक्ती की लाब में बने टिशू कल्चर के पौधे अन्य कमपनियों की तुलना में अधिक प्रभावशाली एवं जादा मुनाफ़ा देने वाले होते हैं इसका हिसाब आप इस बात से लगा लीजिए कि आस्तन आप टिशू कल्चर के पौधों को अगर एक एकड में लगाते हैं अब सवाल ये है कि आप साई शक्ती बायो टेकनलोजी कमपनी ही क्यों चुने पहला दरसल साई शक्ती कमपनी पारदर्शिता में विश्वास रखती है तो अगर खरीदने से पहले आप लैब में देखना चाहते हैं कि असल में कोई भी पौधा तैयार कैसे होता है तो आपका पूर्ण रूप से सहयोग किया जाएगा दूसरा साई शक्ती पौधों को किसानों के खेतों तक पहुचाने की विवस्था खुद करती है तीसरा किसी भी प्रकार के शतिगरस्त पौधे को बदला जा सकता है लेकिन ये सोविधा सिर्फ एक बार ही उतलब्ध होगी चौथा किसान की सहायता के लिए साई शक्ती कमपनी 24 गंटे 7 दिन तत पर है आप हमें कभी भी इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं अगर आप किसान है तो सिर्फ पौधे नहीं पेसे हुगाई